हेलो स्टूडेंट्स, आज हम विद्युत के बारे में और उसके तापीय प्रभाव के बारे में worksheet 21 में टेंथ क्लास की, जो कि साइंस की है, उसमें पढ़ रहे हैं। चलिए, विद्युत के बारे में हमने पहले भी दो वर्कशीट पढ़ चुके हैं। अब ये जो वर्कशीट है, ये विद्युत के तापीय प्रभाव को बताती है। मतलब विद्युत अगर किसी चीज़ में से गई और वो चीज़ गर्म हो गई, क्या आपने देखी है ऐसी कोई चीज़ घर में? हाँ, क्या क्या देखा है आपने? मैंने हीटर देखा है, ओके, और प्रेस देखी है, बल्ब देखा है और गीज़र देखा है, गर्म पानी की रॉड्स देखी हैं, वेरी गुड, माइक्रोवेव देखा है, टोस्टर देखा है, इवन फ्रिज के अंदर से पीछे की तरफ भी गर्मी निकलती है। वाह, बहुत सारी चीज़ें देख ली आपने तो। चलिए अब उस पे ही बात करेंगे कि इसके तापीय प्रभाव का प्रयोग क्यों होता है और कैसे होता है। क्या विद्युत के लिए जो हमने घर में, मतलब इलेक्ट्रिसिटी के लिए जो हमने तारें लगाई हुई हैं, क्या वो भी गर्म हो जाती हैं? वो तो गर्म नहीं होती, नहीं होती ना, नहीं तो वो सारी पिघल जाती, नहीं गर्म होती। तो ये कहाँ पर यूज़ होता है और कैसे? देखिए, विद्युत बल्ब, विद्युत बल्ब के अंदर अधिकांश शक्ति ऊष्मा के रूप में प्रकट होती है तथा कुछ भाग प्रकाश के रूप में उत्सर्जित होता है। ज़्यादातर जो विद्युत बल्ब, अच्छा बल्ब आप लोगों ने सबने देखा होगा, चलो आजकल सी एफ एल लगा होता है या एल ई डी लगी होती है, लेकिन पुराने बल्ब भी कहीं ना कहीं तो लगे हुए होंगे। जब बल्ब जलते थे, आपने चलाया उसको और वो गर्म हो जाता था, बहुत गर्म हो जाता था। यहाँ तक कि अगर आपको जब बल्ब ऑन हो उसको उतारना हो तो कपड़े से पकड़ना पड़ता था। ये मैं अपने एक्सपीरियंस बता रही हूँ, मैं भी ऐसे करती थी इसलिए। तो इसका मतलब जितनी हम विद्युत धारा देते हैं विद्युत बल्ब में, वो ज़्यादातर ऊष्मा गर्मी के रूप में बदल जाती है, है ना, और कुछ जो है प्रकाश के रूप में बदल जाती है, क्योंकि हमें पता है ऊर्जा संरक्षण का नियम यही कहता है कि ऊर्जा का ना तो विनाश किया जाता है ना उसको उसका सर्जन किया जा सकता है, वो तो सिर्फ एक रूप से दूसरे रूप में बदल सकती है। ठीक है, तो हम किस बात पे कर रहे थे? हम बात कर रहे हैं बल्ब की, कि विद्युत बल्ब में ज़्यादातर जो विद्युत ऊर्जा है वो ऊष्मा में बदल जाती है या फिर उसके अंदर से प्रकाश ऊर्जा निकलती है। अब ये बल्ब जो है, जैसे कि पुराने आप लोगों ने देखे होंगे, अभी भी बहुत जगह बल्ब लगे होते हैं, आपके घर में भी एक बल्ब तो ज़रूर होगा ही।
बल्ब के अंदर यहाँ बीच में बेटा तंतु लगा होता है, वो भी देखा होगा। ये तंतु इतना गर्म हो जाता है कि ये रेड कलर का हो जाता है और बल्ब ग्लो करने लग जाता है, मतलब बल्ब जलने लगता है। ये तंतु स्पेशल टाइप के एक पदार्थ से बना होता है जिसका नाम है टंगस्टन। ठीक, ये स्पेशल धातु है, ये तंतु बनाने की काम आती है। जितना तेज ये गर्म हो जाता है, अगर कोई और उसकी जगह तार लगा हुआ हो इतना पतला, तो क्या होगा, वो तो खराब ही हो जाएगा बेटा, वो गल जाएगा। इसका तापमान इतना ज़्यादा क्यों हो सकता है? क्योंकि इसके अंदर गलने वाली जो इसका टेम्परेचर है, गलनांक है, वो बहुत ज़्यादा है। कितना ज़्यादा है? 3380, 3380 डिग्री सेल्सियस है। हम, हमें पता है ज़्यादातर चीज़ें 100 डिग्री सेल्सियस पे उबलने लग जाती है, ठीक है। जैसे पानी जो है वो 100 डिग्री सेल्सियस पे पानी से भाप बन जाता है, द्रव से, ठीक है। चलिए, बल्ब में जब कभी बल्ब फूटता है तो क्या होता है बेटा? आवाज़ आती है, भड़ाम आती है ना। कितने लोग मैंने देखा है कि बल्ब को बच्चे जो है जानबूझ के खराब बल्ब को, बल्ब को जोर से दूर से कहीं खाली जगह पे फेंकते भी हैं, है ना। तो ऐसा क्या है जब उसमें से आवाज़ आती है? गुब्बारे में से आवाज़ आती है? गुब्बारा जब फूटता है बिल्कुल आती है। क्यों? क्योंकि उसमें गैस या हवा भरी होती है। बिल्कुल ऐसे ही इस बल्ब के अंदर भी हवा भरी है या गैस भरी है, और वो गैस भी ऐसी है जो किसी और के साथ रिएक्ट नहीं करती, अक्रिय गैस है, क्रिया ही नहीं करती। वो दो गैसें हैं, नाइट्रोजन और आर्गोन गैस। ये इस बल्ब में भरी होती हैं, जिससे कि ये जो आर्गोन, जो टंगस्टन लगा हुआ है तंतु, ये खराब ना हो, इसकी आयु बढ़ जाए, राइट। चलिए, एक तो हुआ ये बल्ब का प्रयोग। दूसरा, हम कहाँ पर देखते हैं घर में बेटा? विद्युत फ्यूज में। पहले के जो फ्यूज होते थे वो इस तरह के होते थे बेटा, एक चिड़िया सी बनी होती थी, चिड़िया बोलते थे उसको, एक डिब्बी सी बनी होती थी बेटा बेसिकली। इस डिब्बी के अंदर यहाँ पे तार लगी होती थी, ये जो है ये तार लगी हुई है आपकी, ठीक। और ये, ये जो पीछे है ये आपका चीनी मिट्टी का बना हुआ फ्यूज होता था, ठीक। अब इस फ्यूज के अंदर दिखाई दे रहा है सबको, तार अलग से दिखा दी मैंने, हाँ जी। ये एक सुरक्षा युक्ति है, इससे हमारे घर में अगर ओवरलोडिंग हो जाए, अधिक विद्युत धारा बहने लगे, ठीक, मतलब इसके अंदर अधिक विभवांतर हो जाए, 230, 220 ऐसे आता है घर में विभवांतर भी, लेकिन अगर वो ज़्यादा बढ़ जाए तब क्या होता है, तब सारी घर की चीज़ें खराब हो सकती हैं। बल्ब, फ्रिज, टीवी, कूलर, पंखे सब खराब हो सकते हैं। तो उसको बचाने के लिए ये विद्युत फ्यूज़ का प्रयोग किया जाता है। विद्युत फ्यूज़ के अंदर ऐसी धातु लगी होती है या मिश्र धातु का टुकड़ा होता है जिसका गलनांक थोड़ा कम होता है, उचित गलनांक होता है। उचित क्यों कहा? क्योंकि एक ऐसा हमें गलनांक जैसे सेट कर लिया जाता है, ये आपका लैब्स में सेट होता है, हम लोग नहीं करते बेटा, जब तारे बने फ्यूज़ बना उस टाइम सेट कर लिया जाता है। गलनांक हम ये कहते हैं, सो सॉरी ये गलनांक थी, इनका गलनांक कुछ अपने हिसाब से सेट होता है कि हाँ एल्यूमिनियम तार का गलनांक इतना है, उचित गलनांक होता है एल्यूमिनियम, कॉपर, आयरन, लेड, ठीक, इस इनका प्रयोग किया जाता है। क्लियर है? इस धातु के अंदर इस तार को बनाने में इनका प्रयोग किया जाता है। फ्यूज कहाँ जोड़ा जाएगा? अगर हम परिपथ की बात करें, जो घर के परिपथ हैं वो कैसे होंगे बेटा? जहाँ मीटर होगा, मान लो ये आपका मीटर है, मीटर के बाद सीधा पहले फ्यूज जोड़ा जाएगा, ठीक, और उसके बाद जो लाइटें हैं वो आगे जा रही होंगी। और कैसे जा रही होंगी? वो फ्यूज़ हमेशा जोड़ा जाता है श्रेणी क्रम में। कैसे जोड़ा जाएगा? श्रेणी क्रम में। ये आपका फ्यूज़ है, ठीक। फ्यूज़ हमेशा श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है और कौन सी तार पे जोड़ा जाता है? लाइव तार पर, जिसमें करंट होता है उस तार में जोड़ा जाता है। फ्यूज़ की क्षमता कितनी होती है? उपकरण की क्षमता से, किसी किसी उपकरण में भी फ्यूज़ होता है, जैसे कि मिक्सी में फ्यूज़ होता है, तो फ्यूज़ की क्षमता उपकरण की तुलना में थोड़ी कम होती है, जल्दी खराब भी हो जाता है फ्यूज़, है ना। चलिए क्वेश्चन देखिए अब इसके बेसिस पर, फ्यूज़ की तार विद्युत उपकरणों को कैसे बचाती है? हाँ जी, तो आप आंसर लिखोगे, फ्यूज की तार लाइव तार के साथ श्रेणी क्रम में लगी होती है। ये तार ऐसी धातु या मिश्र धातु की तार का टुकड़ा होता है जिसका गलनांक कम होता है या उचित गलनांक होता है। उदाहरण के लिए एल्यूमिनियम, कॉपर, आयरन, लेड।
जब घर में ओवरलोडिंग या शॉर्ट सर्किट होता है तो सबसे पहले ये फ्यूज़ की तार पिघल जाती है। इसके पिघलने से, क्योंकि यह श्रेणी क्रम में लगी है, इसके पिघलने से सारी ही लाइट बंद हो जाती है और सारा परिपथ टूट जाता है है ना? परिपथ आगे चलेगा ही नहीं। इसके पिघलने से परिपथ टूट जाता है क्योंकि यह श्रेणी क्रम में लगा होता है और विद्युत उपकरण का बचाव हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत लैंपों के तंतुओं के निर्माण में प्रायः एकमात्र टंगस्टन का ही प्रयोग क्यों किया जाता है? हाँ जी, बताइए। इसके दो कारण क्या क्या है? यह उच्च तापमान पर उपचारित नहीं होती। दूसरा, इसका गलनांक बहुत उच्च होता है, कितना? 3380 डिग्री सेल्सियस होता है। ज़्यादा तापमान आने पर ये खराब नहीं होती और इसका क्या होता है बेटा? हाँ बिल्कुल, इसका तापमान गलनांक जो है वो 3380 डिग्री सेल्सियस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्यूज लाइव तार से जुड़ा होता है, सत्य या असत्य? बिल्कुल सत्य। तो एक वर्कशीट में हमने सिर्फ इसका प्रयोग देखा कि विद्युत धारा के तापीय प्रभाव क्या है, व्यवहारिक अनुप्रयोग देखा बल्ब में और फ्यूज में, और उसके बेसिस पर हमने तीन क्वेश्चन भी कर लिए। अब हम आगे अगली वर्कशीट में देखेंगे क्या होता है। विद्युत के तापन प्रभाव का हमें पता लग गया। अब इसका हम मेजर करेंगे, इसका मान निकालने की कोशिश करेंगे और वो किससे निकलेगी? हाँ जी, इसके फॉर्मूले से। Thank you for watching.